प्रकाशित वाक्य 21 अध्याय तीन से चार पद। फिर मैंने सिंहासन में से किसी को ऊँचे शब्द से यह कहते सुना कि देख, परमेश्वर का डेरा मनुष्यों के बीच में है, वह उनके साथ डेरा करेगा और वो उसके लोग होंगे और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा और वह उनकी आँखों से सब आँसू पोंछ डालेगा और इसके बाद मृत्यु ना रहेगी और ना शोक, ना विलाप, ना पीड़ा रहेगी। पहली बातें जाती रही। इस महल में यहाँ पर एक परफॉर्मेंस हॉल है जो सिडनी में ओपेरा हाउस की तरह दिखता है और वहाँ पर बहुत से अम्यूज़मेंट पार्क्स भी हैं और इस महल में चिड़ियाघर भी है और यहाँ पर खेल की और भी बहुत से मनोरंजन की सुविधाएँ हैं और वहाँ पर बहुत से पानी के पार्क और बहुत से झरने भी हैं। अगर आपको इस पृथ्वी पर इन चीज़ों का आनंद नहीं मिला, अगर आप यरूशलेम में जाएँगे तो वहाँ पर ये सभी चीज़ें आपको मिलेंगी। और मैं अपनी कलीसिया के सदस्यों के साथ यहाँ पर समय बिताना चाहता हूँ। महान श्वेत न्याय सिंहासन के बाद हम वहाँ पर अपने अनंत स्वर्गीय घरों में जाएँगे और वहाँ पर पिता परमेश्वर के द्वारा एक भोज रखा जाएगा और उसके बाद हमारा अनंत स्वर्गीय जीवन वो इस पहले भोज के साथ शुरू होगा, जिसके बाद कोई मृत्यु, चिंता, शोक, विलाप और पीड़ा ना रहेगी। वहाँ केवल खुशी, प्रेम, आनंद और शांति होगी। कितना ज़्यादा मैंने उस दिन की लालसा रखी थी और कितना ज़्यादा मैं उस स्थान में जाना चाहता था और मैं वास्तव में चाहता हूँ कि आप में से सभी स्वर्ग के सबसे बेहतर राज्य में जाने पाएँ। आपने जो अभी तक स्वर्ग की सुंदरता के बारे में सुना है, ये आपके लिए काफ़ी है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि हमें इस स्वर्ग के राज्य को अपने हृदय में साधना है। मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ ताकि आप अपना अनंत स्वर्गीय जीवन आप सबसे बेहतर स्वर्ग के राज्य में जीने पाएँ। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और सभी GCNtv के श्रोताओं, मैं आपको पवित्र आत्मा के क्षेत्र में सबसे बड़े महल के बारे में बताऊंगा जो कि नए यरूशलेम में है। पिछले संदेश में मैंने आपको मुख्य घरों और महलों के बारे में बताया था। आज मैं आपको उन सभी सुविधाओं के बारे में बताऊंगा और उन सभी सुविधाओं के बारे में अगर मैं आपको गहराई से बताऊं तो इसमें एक बहुत लंबा समय लग जाएगा, लेकिन जो भी है आपने उस सुंदरता और खुशी के बारे में सुना है वो आपके लिए काफ़ी है। इसलिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि हमें स्वर्ग के राज्य को अपने हृदय में साधना है। हमें इस स्वर्ग के राज्य को अपने हृदय में साधना है। ये ऐसा है कि हमें अपने हृदय को आत्मिक हृदय में बदलना है जिसमें कोई भी पाप और शारीरिक विचार ना हो, तब आपका हृदय वो स्वर्ग का राज्य बन जाएगा। ये इसीलिए है क्योंकि जो स्वर्ग में पवित्र आत्मा के क्षेत्र में महल है उसमें वो सारी की सारी सुविधाएं होंगी जिनका आप आनंद लेना चाहते थे। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, पिछले संदेश में मैंने आपको उस महल के मुख्य घर के बारे में बताया था। इस मुख्य घर के एक तरफ आराधनालय है, वहाँ पर आप आराधना कर सकते हैं, लेकिन जो स्वर्ग के राज्य में जो आराधना होगी और जो स्तुतियाँ होंगी वो इस पृथ्वी से थोड़ा सा अलग होंगी। स्वर्ग में हम नई स्तुतियों के साथ परमेश्वर की आराधना करेंगे, इसलिए हमारे हृदय में और ज़्यादा गहरी भावनाएं होंगी और हम धन्यवाद और आनंद के साथ भर जाएंगे। इस आराधनालय के अलावा इस महल में एक इमारत है जो बिल्कुल उसी आकार की है जिस तरीके से इस पृथ्वी पर आराधनालय होते हैं। इस पृथ्वी पर इस महल के मालिक को कार्य मिला था कि वो इस पृथ्वी पर ग्रैंड सेंचुरी को बनाए और इसी तरीके का भवन वो नए यरूशलेम में भी बना है। इस घर का मालिक भी वो पिता परमेश्वर के इस भवन को बनाने की लालसा रखता था। इस संसार में बहुत से भवन हैं, लेकिन ऐसा कोई भी भवन नहीं है जो पिता परमेश्वर के आदर और महिमा को दर्शाता है। इसलिए वो अपने हृदय की बहुत ज़्यादा लालसा के साथ उस भवन का निर्माण करना चाहता था और पिता परमेश्वर ने उस हृदय को स्वीकार किया और पिता परमेश्वर ने सब कुछ बताया कि किस तरीके से वो भवन बनेगा, उसका आकार क्या होगा और उसका डिज़ाइन क्या होगा। और ये ग्रैंड सेंचुरी ही केवल ऐसे ही नहीं बनाई गई, ये उन सभी विश्वासियों के आंसुओं का प्रतिफल है जो सचमुच में पिता परमेश्वर से प्रेम करते थे और इस भवन को बनाने के लिए इस संसार के खजानों का उपयोग किया जाना था और उन राजाओं के हृदय को पिघलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था।
और इसके अलावा हमें पिता परमेश्वर के सामर्थ्य को दिखाना था, जो कि मनुष्यों की कल्पनाओं से भी परे थी। और इस घर के मालिक ने ऐसे आत्मिक युद्धों को अपने आप से लड़ा ताकि वो इस तरीके की सामर्थ्य को प्राप्त कर सके। उन्होंने इस तरीके की चीज़ों को असंभव से संभव में बदला और उसने केवल आज्ञाकारिता, प्रेम और भलाई के साथ इन सभी कार्यों को किया और उसके बाद फिर ग्रैंड सेंचुरी को बनाया। और ये ऐसा भवन है जिसे पिता परमेश्वर खुशी के साथ ग्रहण करते हैं और पिता परमेश्वर जानते हैं कि किस तरीके से ग्रैंड सेंचुरी का निर्माण किया गया है। निश्चित तौर से स्वर्ग में ग्रैंड सेंचुरी वो इस पृथ्वी से भी बढ़कर बहुत सुंदर मणिरत्नों और गहनों से बनी होगी। और जब इस महल का मालिक वो अपने घर में ग्रैंड सेंचुरी को देखेगा तो वो कितना ज़्यादा भावुक हो जाएगा, वो पिता परमेश्वर के प्रेम के लिए धन्यवादी होगा और वो सारी की सारी महिमा पिता परमेश्वर को देगा। और इस महल में सिडनी के ओपेरा हाउस की तरह भी एक इमारत है और ये ऐसा दिखता है कि ये पानी पर तैर रही है। और इस इमारत के सामने एक बहुत बड़ी झील है और ऐसा दिखता है कि वो इमारत वो पानी पर तैर रही है और जो पानी की बूंदें हैं उनमें इतनी ज़्यादा सुंदर ज्योतियाँ हैं जिस तरीके से मणि रतन होते हैं। और इस परफॉर्मेंस हॉल में एक बहुत बड़ी स्टेज है जो कि बहुत सारे सुंदर मणि रत्नों के साथ सजी हुई है और उसमें बैठने के लिए बहुत सारे सुंदर सीटें हैं। यहाँ पर स्वर्गदूत वो सुंदर स्तुतियों को करेंगे और वो वहाँ पर नृत्य भी करेंगे। उनका हर एक पल वो बहुत ज़्यादा सुंदर होगा और वहाँ पर कुछ ऐसे स्वर्गदूत भी होंगे जो संगीत के यंत्रों को बजाएँगे। लेकिन भले ही स्वर्गदूत वो बहुत से अच्छे यंत्रों को बजाएँ, लेकिन वो स्तुतियाँ और वो नृत्य की सुगंध जो कि पिता परमेश्वर की सच्ची संतानों से आएगी, वो बिल्कुल स्वर्गदूतों से अलग होगी। पिता परमेश्वर के लिए प्रेम और धन्यवाद जो पिता परमेश्वर की सच्ची संतानों में है और वो हृदय जो मनुष्य जाति की जुताई के द्वारा सुंदर बना है, वो सुगंध वो पिता परमेश्वर के हृदय को प्रभावित करेगी। इस पृथ्वी पर जो स्तुति करते हैं उनके पास बहुत से मौके होंगे कि वो नए यरूशलेम में भी वो पिता परमेश्वर की स्तुतियों को करने पाए। लेकिन इसके अनुसार कि उनका प्राण कितना ज़्यादा समृद्ध हुआ है तो उनके परफॉर्मेंस के एरिया भी वो भी अलग-अलग होंगे। अगर कोई प्रेस लीडर वो नए यरूशलेम में जाता है तो फिर वो इस परफॉर्मिंग हॉल में जा सकता है जो कि इस ओपेरा हाउस की तरह दिखता है।
और यहाँ पर जो परफॉर्मेंस होंगी वो स्वर्ग के हर एक राज्यों में लाइव टेलीकास्ट होगी, उसका सीधा प्रसारण होगा। इसीलिए इस स्टेज पर एक बार खड़ा होना ये बहुत ज़्यादा सम्मान की बात है। क्या कारण है कि पिता परमेश्वर ने ये बनाया है? जब इस घर का मालिक वो इस पृथ्वी पर था, उसने बहुत सी टीमें बनाई पिता परमेश्वर के हृदय को समझते हुए, जो पिता परमेश्वर को स्तुति दे और उन्होंने महानता से पिता परमेश्वर को महिमा दी उन खूबसूरत स्तुतियों और नृत्यों के द्वारा। और वो लोग वो न केवल बाहरी तौर से सुंदर दिखते हैं, उन्होंने उन अभिनयकर्ताओं की मदद की ताकि वो अपने हृदय के सच्चे प्रेम के साथ पिता परमेश्वर की आराधना और स्तुति कर सके। और उन्होंने ऐसे बहुत से अभिनयकर्ताओं को तैयार किया जो इस तरीके से पिता परमेश्वर की स्तुति कर सके जिसे पिता परमेश्वर ग्रहण करते हैं। इसलिए पिता परमेश्वर ने परफॉर्मिंग आर्ट हॉल बनाया है ताकि ये सभी के सभी कार्यकर्ता वहाँ पर वो पिता परमेश्वर को स्तुतियाँ अर्पित कर सके। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, इस भवन में एक और अम्यूज़मेंट पार्क होगा जिसे मनोरंजक पार्क भी कहते हैं और ये इतना ज़्यादा बड़ा होगा कि यहाँ तक कि डिज्नीलैंड से भी बड़ा। और वहाँ पर बहुत सी ज्योतियाँ हैं, रेलगाड़ियाँ हैं और वो रेलगाड़ियाँ वो क्रिस्टल से बनी है और उसकी सवारी करते हुए हम वहाँ पर घूम सकते हैं। और वहाँ पर एक राइड्स भी है जिसे हम इस पृथ्वी पर वाइकिंग राइड्स कहते हैं। और वो पार्क वो बहुत ज़्यादा सुंदर होगा। और जिस तरीके से एक घड़ी में पेंडुलम होता है, आप इसे स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इसके अलावा वहाँ पर और भी बहुत सी राइड्स होंगी और बहुत से झूले होंगे जो हमें इस पृथ्वी पर नहीं मिलते। वो सारे के सारे सोने और मणिरत्नों से बने हुए हैं और जब वो एक बार चलेंगे तो उनमें से बहुत सारी सुंदर ज्योतियाँ निकलेंगी और यहाँ तक कि आप उन पर बैठे नहीं हैं तो भी वो बहुत ज़्यादा सुंदर दिखेंगे और आप उन्हें देखते हुए बहुत ज़्यादा खुश होंगे। और वहाँ पर बहुत से फूलों की सड़क है। ऐसा नहीं है कि सड़क के दोनों ओर फूल खड़े होंगे, लेकिन जिस सड़क पर आप चलेंगे वहाँ पर फूल होंगे। यहाँ तक कि आप उन फूलों पर चलेंगे तो भी वो दबेंगे नहीं, वो मुरझाएँगे नहीं, क्योंकि जो हमारी देह होगी वो स्वर्गीय देह होगी। और ऐसा लगता है कि इसमें वज़न है, लेकिन दूसरी तरफ ऐसा लगता है कि उसमें कोई वज़न नहीं है। अगर कोई उन फूलों पर चलता है तो उसमें से सुगंध आएगी और आपकी पूरी की पूरी देह तरोताज़ा हो जाएगी और हर एक फूल वो अलग ही प्रकार से सुगंध देंगे। और जब वो फूल अपनी पत्तियों को हिलाते हैं तो ये ऐसा दिखता है कि वो फूलों की सड़क वो आपका स्वागत कर रही है।
और वो सुगंध वो आपकी पूरी की पूरी देह को ताज़ा कर देगी। आपको ऐसा लगेगा कि आप सपनों में चल रहे हैं। और वहाँ पर बहुत से अलग अलग प्रकार के फूल होंगे अम्यूज़मेंट पार्क के चारों ओर, जो उनके आनंद को और ज़्यादा बढ़ा देंगी। और इस महल के अंदर एक चिड़ियाघर भी होगा। ये ऐसा चिड़ियाघर नहीं है जहाँ पर जानवरों को बंदी बनाकर रखा जाता है। जिस तरीके से अफ्रीका के नेशनल पार्क में वहाँ पर जानवर वहाँ स्वतंत्र रूप से घूम सकते हैं और जो तंजानिया में नेशनल पार्क है, जो पूरे संसार भर में सबसे बड़ा है, वो 24.4 गुना कोरिया से बड़ा है और वहाँ पर लगभग 350 अलग अलग जातियों वाले जानवर होंगे और वहाँ पर बहुत से स्तनधारी जंतु भी होंगे। बहुत से देश जिस तरीके से अफ्रीका, वहाँ पर इस तरीके के बहुत से राष्ट्रीय पार्क हैं, लेकिन जो तंजानिया में पार्क है वो सबसे बड़ा पार्क है और वो चिड़ियाघर जो इससे भी बड़ा होगा वो नए यरूशलेम में, वो हर एक के महलों में होगा। स्वर्ग में जानवर वो बहुत ज़्यादा बड़े होंगे और वो और ज़्यादा सुंदर दिखेंगे, यहाँ तक कि इस पृथ्वी के जानवरों से भी बढ़कर। उन्हें छोड़कर जो बाइबल में घृणित जानवर हैं, बाकी सब जानवर वहाँ पर आपको मिलेंगे। और कुछ ऐसे जानवर भी होंगे जो यहाँ तक कि इस पृथ्वी पर नहीं है, लेकिन वो स्वर्ग में होंगे। वो जानवर बहुत ज़्यादा सुंदर होंगे और उनके पंख बहुत ज़्यादा कोमल होंगे और उनके रंग इस पृथ्वी के जानवरों से भी सुंदर होंगे। यहाँ तक कि मांसाहारी जानवर, आक्रामक जानवर वो स्वर्ग में बहुत ज़्यादा कोमल होंगे। उदाहरण के लिए अगर हम कहें शेर, तो उनका एक आक्रामक चरित्र होता है, लेकिन वो वहाँ पर किसी को कोई भी मुश्किल नहीं देंगे और किसी का कोई नुकसान नहीं करेंगे, लेकिन इसके बजाय वो एक ट्रेंड कुत्तों की तरह होंगे जिनको प्रशिक्षण दिया जाता है। आप कल्पना करें आप शेर की सवारी कर रहे हैं या फिर आप हाथी की सवारी कर रहे हैं, आप वास्तव में इसे कर सकते हैं और नए यरूशलेम में आप इन सब चीज़ों का आनंद ले सकते हैं। इस महल में जो मनोरंजक पार्क है और जो वहाँ पर खेलों के मैदान है और वहाँ पर मनोरंजन की और भी अलग-अलग सुविधाएँ हैं। वहाँ पर गोल्फ कोर्स है, बॉलिंग एली है, स्विमिंग पूल है यानी कि तरनताल है, बास्केटबॉल का खेल का मैदान है और इससे भी बढ़कर वहाँ पर बहुत सी चीज़ें हैं। इस घर के मालिक ने खेलों का आनंद इस पृथ्वी पर नहीं लिया था, लेकिन उसने सब कुछ पिता परमेश्वर के राज्य के लिए दे दिया था और अब वो वहाँ पर उन सभी चीज़ों का आनंद ले सकता है। लेकिन इस पृथ्वी पर उसने अपने समय को बचाया, इसलिए ये सभी के सभी प्रतिफल उसको वहाँ पर दिए जाएँगे। अगर हम बॉलिंग एली के बारे में देखें जो कि स्वर्ग में होगी, और जो ये बॉलिंग एली है ये सोने के और दूसरे मणि रत्नों से बनी होगी।
वहाँ पर बॉल्स और पिन्स वो सब की सब सोने से बनी है। ये सोना और ये बॉल से बहुत ज़्यादा अलग है और यहाँ तक कि आप इनके वज़न को भी नहीं माप सकते। जिस तरीके से बॉल वो धीरे से जाएगी और वो इन पिन से टकराएगी और जब वो उन पिन्स के साथ टकराएगी तो उनमें से बहुत ज़्यादा सुंदर आवाज़ निकलेगी। और जो भी लोग इस महल में जाएँगे वो इन खेलों को खेल सकते हैं या फिर उनको देख भी सकते हैं। मैं वास्तव में अपने प्रिय चर्च के सदस्यों के साथ यहाँ पर मैं समय बिताना चाहता हूँ। मैं इस पृथ्वी पर ऐसा नहीं कर पाया, लेकिन स्वर्ग में जहाँ पर हम हमेशा के लिए रहेंगे तो फिर मेरे पास बहुत सा समय होगा मेरी कलीसिया के सदस्यों के साथ। अब हम गोल्फ कोर्स की ओर जाते हैं। वहाँ पर कोमल घास वो पूरे के पूरे मैदान में है और हम यहाँ पर कुछ रोमांचक चीज़ों को देख सकते हैं। जब उस घास पर वो बॉल चलेगी तो वो घास अपने आप नीचे हो जाएगी और ये फिर एक ऐसा दृश्य होगा कि जिस तरीके से उसमें से सुनहरी तरंगें निकल रही हैं। नए यरूशलेम में यहाँ तक कि पेड़ पौधे वो उन लोगों के मनों को जानते हैं जो खेल रहे हैं और उनके अनुसार कार्य करते हैं। आप में से वो जिन्हें गोल्फ खेलना पसंद है, स्वर्ग के राज्य में वो उन सभी चीज़ों को प्राप्त कर सकते हैं। आप नए यरूशलेम में खेल सकते हैं और ये आपको स्वर्ग में प्रतिफल के रूप में दिया जाएगा। लेकिन अगर आप सांसारिक लोगों के साथ इस संसार का आनंद लेते हैं, खाते हैं, पीते हैं और बहुत से खेलों को खेलते हैं तो फिर ये प्रतिफल आपको नहीं दिए जाएँगे। और इससे भी बढ़कर जब आप एक शॉट लगाएँगे तो फिर एक क्लाउड ऑटोमोबाइल आएगा और वो आपके पैरों के पास आकर वो आपका इंतज़ार करेगा। और जब आपको उस बॉल को ढूंढना है कि वो बॉल कहाँ पर है तो फिर वो क्लाउड ऑटोमोबाइल आपको वहाँ पर लेकर जाएगा जहाँ पर बॉल गिरी हुई है। तो इस तरीके के खेल ये कितने ज़्यादा उत्साह से भरे होंगे और जब आप उस बॉल को मारेंगे तो फिर उस बॉल में से बहुत ज़्यादा सुंदर आवाज़ निकलेगी। स्वर्ग में हर एक की आँखों की रोशनी अच्छी होगी ताकि आप बॉल को देख सकें जहाँ पर भी वो गिरी होगी। और इससे भी बढ़कर स्वर्गदूत वो बॉल के साथ आपका इंतज़ार करेगा और वो आपको संकेत करेगा कि बॉल कहाँ पर गिरी हुई है। अगर प्रभु और उनके चेले गोल्फ खेलेंगे तो फिर क्या आप नहीं सोचते कि स्वर्ग के बहुत से नागरिक वहाँ आएँगे और वो उस खेल को देखेंगे?
वो जिनको वहाँ पर आमंत्रित किया जाएगा, वो वहाँ पर उस खेल को देखेंगे तो फिर वो कितने ज़्यादा उत्तेजित होंगे जब वो इस खेल को देखेंगे। आप उस खेल को देखेंगे और फिर आप उन स्वादिष्ट फलों को भी खा सकते हैं और फिर आप उन फलों को खाते हुए उस खेल को देख सकते हैं। और वहाँ पर बहुत से वाटर पार्क्स यानी कि जल क्रीड़ा स्थल भी होंगे। यहाँ तक कि जो इस पृथ्वी पर नहीं जानते कि किस तरीके से तैरा जाता है, वो स्वाभाविक तौर से वो स्वर्ग में तैर सकते हैं। और जब आप तैर चुके होंगे तो फिर जो पानी की बूंदें हैं वो ओस की बूंदों की तरह आपके शरीर से सूख जाएगा और आप गीला महसूस नहीं करेंगे। इसलिए यहाँ तक कि आप अपने कपड़ों के साथ भी तैर सकते हैं जहाँ कहीं भी आप तैरना चाहते हैं। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, इस महल में बहुत से संसार की सुविधाओं की तरह बहुत सी सुविधाएँ हैं। जिस तरीके से एक रिजॉर्ट यानी कि आश्रय स्थल होता है, तो फिर क्यों उस महल में इतनी सारी सुविधाएँ दी गई हैं? जब आप स्वर्ग में रहेंगे तो फिर आप उन दिनों के बारे में सोचेंगे जब आपकी जुताई इस पृथ्वी पर हो रही थी। इसीलिए पिता परमेश्वर ने हर एक प्रकार की सुविधाओं को तैयार किया है ताकि आप स्वर्ग की आशा से भरे रहें। और जब दूसरे लोग इस महल में आएँगे तो फिर वो उन सभी जानवरों को, पक्षियों को वो वहाँ पर देख सकते हैं और वो उनके साथ बातचीत भी कर सकते हैं, उनके साथ खेल सकते हैं। पिता परमेश्वर ने इन सभी चीज़ों को सब लोगों के लिए तैयार किया है ताकि हम उन चीज़ों को याद कर सकें कि हमने मनुष्य जाति की जुताई के दौरान इस पृथ्वी पर क्या-क्या किया था। बहुत से विश्वासी वो इस स्थान पर आएँगे और वो उन सभी चीज़ों का आनंद लेंगे। इसीलिए पिता परमेश्वर ने विशेष तौर से इस जगह को तैयार किया है। पिता परमेश्वर ने समर हाउस को यानी कि गर्मियों में रहने वाले घरों को वहाँ पर पहाड़ी क्षेत्रों में तैयार किया है और वास्तव में दूसरी जगह में भी वहाँ पर ये समर हाउस है और कुछ लोग वो इन घरों में जा सकते हैं और वो वहाँ पर विश्राम कर सकते हैं। और पिता परमेश्वर ने विशेष तौर से इस घर के मालिक के लिए ये समर हाउस बनाए हैं। लेकिन बहुत से अलग मामलों में वो अपने महल में कुछ लोगों को आमंत्रित कर सकता है और वो वहाँ पर भविष्यद्वक्ताओं से मिल सकता है। एलिया, हनोक, अब्राहम, मूसा और एक समर हाउस यहाँ पर क्रिस्टल से बनाया गया है और ये पूरी की पूरी इमारत ये क्रिस्टल से बनी है और यहाँ तक कि ये बिलौर से बनी है तो भी हम बाहर से अंदर की ओर नहीं देख सकते।
और इस बिल्लौर के घर के अंदर वहाँ पर एक सोने की बनी हुई कुर्सी है और वो वहाँ पर बैठकर इस पूरे महल को देख सकते हैं। यहाँ तक कि बहुत ज़्यादा दूर की चीज़ों को वो वहाँ से देख सकते हैं। और वहाँ पर एक विशेष चीज़ है जो उस घर के मालिक के लिए बनाई गई है। ये वो यादगार का मार्ग है। ये एक ऐसी सड़क है जहाँ पर हम चलेंगे तो हम अपनी पुरानी बीती हुई बातों को याद कर सकते हैं जब हम इस पृथ्वी पर थे। और जब वो इस सड़क पर चलेंगे तो उनके हृदय से स्तुतियाँ निकलेंगी और वो इस पृथ्वी की चीज़ों को याद करेगा। अगर वो सूरज चाँद तारों को देखना चाहेगा जो इस पृथ्वी पर थे तो फिर कुछ इस तरीके से वीडियो स्क्रीन होगी कि वो वहाँ पर उन चीज़ों का अनुभव कर सकता है। जब आप इस यादगार के रोड पर चलेंगे तो फिर आप मनुष्य जाति की जुताई के उन पलों को याद कर सकते हैं। और पिता परमेश्वर ने इसी उद्देश्य के लिए उस सड़क को बनाया है और पूरा का पूरा स्वर्ग वो पिता परमेश्वर की महिमा की ज्योति से ढका हुआ है, इसलिए हमें वहाँ पर सूरज और चाँद की ज्योतियों की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उस समय के लिए जब वो इस पृथ्वी की चीज़ों के बारे में सोचता है तो फिर पिता परमेश्वर ने उन सभी चीज़ों को तैयार किया है और वहाँ पर एक और विशेष जगह है उन सभी बातों को याद करने के लिए जो कुछ भी हमने इस पृथ्वी पर किया था। ये एक ऐसा स्थान है जहाँ पर आप उस महल के अंदर वो मालिक उन सभी चीज़ों को याद कर सकता है कि किस घर में वो पैदा हुआ, किस गाँव में उसने अपना जीवन जिया और किस स्थान पर वो परीक्षाओं के स्थान पर रहा और वो जगह जहाँ पर वो पहली बार पिता परमेश्वर से मिला। और वो पिता परमेश्वर की संतान होने के नाते कहाँ पर बड़ा हुआ, ये सभी की सभी चीज़ें आप वहाँ पर एक स्क्रीन पर देख सकते हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें वो इस पृथ्वी पर अलग होती हैं, लेकिन वहाँ पर नए यरूशलेम की हर एक चीज़ें बहुत ज़्यादा विशेष हैं। और वहाँ पर आप इन सभी चीज़ों का आनंद ले सकते हैं जो पिता परमेश्वर ने अपने प्रेम के द्वारा तैयार की है। और मैं चाहता हूँ कि जब आप इस संदेश को सुन रहे हैं तो आपके अंदर भी आशा हो कि आप भी बेहतर स्वर्ग के राज्य में जाने पाएँ और पिता परमेश्वर आपको सब कुछ वापस चुकाएँगे जो कुछ भी आपने किया है और आपके प्रतिफल वो निश्चित होंगे। कितना ज़्यादा आप पिता परमेश्वर के सभी घरानों में विश्वास योग्य रहे, कितना ज़्यादा आपने पिता परमेश्वर को प्रसन्न किया, कितना ज़्यादा आपने पिता परमेश्वर से प्रेम किया और कितना ज़्यादा आपने आत्माओं को सुसमाचार का प्रचार किया, आप इन सभी चीज़ों के बदले आप पिता परमेश्वर से प्रतिफलों को प्राप्त करेंगे। पिता परमेश्वर ने ये सारी की सारी चीज़ें उस महल में बनाई है ताकि स्वर्ग के लोग जब वहाँ पर उस महल में आएँगे तो फिर वो मनुष्य जाति की जुताई के दिनों को वो वहाँ पर दोबारा से याद करने पाएँ।
पिता परमेश्वर आपको उन सभी चीज़ों को वापस चुकाएँगे जो कुछ भी आपने इस पृथ्वी पर पिता परमेश्वर के धर्म और राज्य के लिए छोड़ दी थी। पिता परमेश्वर वो आपको सब कुछ वापस चुकाएँगे। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, जो पवित्र आत्मा के क्षेत्र में सबसे बड़ा महल है और जो उसमें झरने हैं, जब उनमें से पानी गिरेगा तो उनमें से सफ़ेद ज्योतियाँ निकलेंगी और जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर ज्योतियाँ हैं। और उनकी ज्योतियाँ वो हमें बहुत ज़्यादा आनंद देंगी। उस झरने के दोनों ओर वहाँ पर ऐसे मणिरतन होंगे जिनमें से दो तही और तीन तही ज्योतियाँ निकलेंगी और वो ज्योतियाँ उस पानी के साथ मिल जाएगी और वो दृश्य इस प्रकार बहुत ज़्यादा सुंदर होगा। और जब लोग उस झरने की ओर देखेंगे तो वो लोग और ज़्यादा ताजगी महसूस करेंगे और वो आत्मा से भर जाएँगे। और जब आप इस झरने के पास जाएँगे तो फिर आप वहाँ से चारों ओर की चीज़ों को और देख सकते हैं कि वहाँ उस झरने के आसपास का दृश्य कैसा है और आप उस महल की सुंदरता को भी देख सकते हैं। हम देख सकते हैं कि ये झरना बहुत ज़्यादा ऊँचा है और जब ये नए यरूशलेम में बहेगा तो ये हमें बहुत ज़्यादा आनंद और खुशी देगा। आप बहुत से अलग-अलग प्रकार के टापू भी देख सकते हैं और जो इसमें पानी होगा वो बहुत ज़्यादा साफ होगा और आप बहुत ज़्यादा गहराई में भी देख सकते हैं। और वो तरंगे जो उसमें से निकलेंगी उनमें भी बहुत सारी सुंदर ज्योतियाँ होंगी और बहुत सी मछलियाँ वो इस पानी में होंगी। ये पानी बिलौर के समान बहुत ज़्यादा साफ और सुंदर है। विशेष तौर से वहाँ पर हरे रंग के घर वो इस समुद्र में होंगे। यहाँ तक कि इस पृथ्वी पर यह बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि समुद्र में किसी का घर हो, लेकिन स्वर्ग में वहाँ पर सब कुछ संभव है। यहाँ तक कि अगर हम कल्पना करें तो भी हम नहीं सोच सकते कि इतनी ज़्यादा रहस्यमय चीज़ें वो स्वर्ग के राज्य में होंगी। वहाँ पर जो टापू बने होंगे उनके अलग-अलग आकार होंगे और हर एक टापू की अलग-अलग विशेषताएँ हैं। और उस समुद्र का आकार भी बहुत ज़्यादा बड़ा होगा। जिस तरीके से टाइटैनिक जहाज़ होता है, वहाँ पर भी उस समुद्र में भी बहुत से जहाज़ होंगे और उसमें भी बहुत सारी सुविधाएँ होंगी और बहुत सी विभिन्न चीज़ें होंगी। क्या स्वर्ग में हमें थिएटर की ज़रूरत होगी? निश्चित तौर से हमें होगी। क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा आप अभी स्वर्ग के बारे में उत्सुक हैं और जितना ज़्यादा आप स्वर्ग के बारे में जानना चाहते हैं, तो वहाँ पर भी सौ से भी ज़्यादा फिल्में होंगी जो उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक होंगी।
मूसा और पिता परमेश्वर के बीच में बातचीत, लाल समुद्र का बांटा जाना और उनका जंगल में जीवन और यरदन नदी का रुक जाना, यरीहो के बारे में। और प्रेरित पौलुस जब वो समुद्र में था और जब उस पर सताव हुआ, उस पर पथराव किया गया और किस तरीके से उसने अपना जीवन जिया, आप ये सब कुछ वहाँ पर देख सकते हैं। और वहाँ पर ऐसी घटनाएँ हैं जो आप और भी ज़्यादा देखना चाहेंगे तो आप कितने ज़्यादा खुश होंगे और आप कितने ज़्यादा उत्सुक होंगे जब आप उन चिन्ह और चमत्कारों को देखेंगे जिनका बाइबल में अभिलेख है। आप उन्हें वहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। प्रेरित पौलुस का वो दृश्य है जब उसका सिर काटा गया और हमारे प्रभु जब उन्होंने क्रूस को उठाया, आप ये सब कुछ वहाँ पर देख सकते हैं और आप वहाँ पर देखेंगे कि किस तरीके से पिता परमेश्वर ने, प्रभु ने और पवित्र आत्मा ने इस पृथ्वी की सृष्टि की थी और किस तरीके से आदम और हवा को बनाया गया और किस तरीके से वो आत्मिक जन थे। तो फिर हम वहाँ पर कितनी ज़्यादा भावनाओं से भर जाएँगे। जब पिता परमेश्वर ने इस सृष्टि की रचना की, उससे पहले क्या था, आप उन सभी चीज़ों को भी देख सकते हैं। यहाँ तक कि हम उत्पत्ति से पहले के इतिहास को भी देख सकते हैं। और नए यरूशलेम में जहाज़ भी होंगे जो कि बिलौर से बनी होगी और आप ऐसा महसूस करेंगे कि जिस तरीके से आप पानी पर चल रहे हैं। और वहाँ पर ऐसी रहस्यमय चीज़ें होंगी और यहाँ तक कि आप समुद्र के अंदर की चीज़ों को भी देख सकते हैं। क्या आप इसे देखना चाहते हैं कि नई यरूशलेम में समुद्र की गहराई में क्या होगा? मैं वास्तव में चाहता हूँ कि आप यरूशलेम में जाने पाएँ और आप वहाँ पर मेरे साथ बहुत सी राइड्स का आनंद लें, यानी कि आप बहुत सी सवारियों का आनंद लें। न केवल इस पृथ्वी पर बल्कि नए यरूशलेम में भी मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ और मैं भी आपके साथ इस जहाज़ में सवारी करना चाहता हूँ। और ये महल ये बहुत ज़्यादा बड़ा है, इसमें बहुत सी झीलें हैं, बहुत से बगीचे हैं और विशेष तौर से अलग-अलग रंगों वाली झीलें हैं, अलग-अलग रंगों वाली मछलियाँ हैं और वो पिता परमेश्वर की संतानों को खुश करने के लिए नाचेंगी और मछलियाँ अपने पंखों के रंगों को भी बदल सकती हैं। कुछ मछलियाँ वो बार-बार अपने रंगों को बदलेंगी और जो वहाँ पर बगीचे हैं वहाँ पर अलग-अलग प्रकार के फूल होंगे जो अपनी अलग-अलग प्रकार की सुगंध देंगे और वहाँ पर अलग-अलग पानी के झरने होंगे। इस पृथ्वी पर जो पानी के झरने होते हैं, लेकिन जो स्वर्ग में जो पानी के झरने होंगे उसमें से न केवल पानी निकलेगा बल्कि उसमें से बहुत ज़्यादा सुंदर सुगंध भी निकलेगी और उसमें से बहुत ज़्यादा सुंदर ज्योतियाँ निकलेंगी जो हमें बहुत ज़्यादा आनंद देंगे।
खुद को बलिदान करने और विश्वास योग्यता की सुगंध, वहाँ पर ऐसी बहुत सी सुगंध होंगी जो हमारे पास इस पृथ्वी पर नहीं है। और उस झरने के बीच में वहाँ पर कुछ फ़ोटो या कुछ वीडियो भी हो सकती हैं। जिस तरीके से इस पृथ्वी पर वीडियो वाटर स्क्रीन होती है, जिसमें आप पानी के बीच में कोई तस्वीर देख सकते हैं, और वो वीडियो वो हमें बताएगी हर एक झरने के अर्थ को कि इस झरने का अर्थ क्या है। और इस महल में जीवन के वचन की नदी भी है जो हर एक कोने में बहती है। और जीवन के जल की जो नदी है उसके ऊपर अर्धवृत्त खंड के पुल भी है और जिनके ऊपर वर्षा धनुष है और उसके चारों ओर सोने और चांदी का रेत है और वहाँ पर सोने के बने हुए बेंच भी हैं और वहाँ पर जीवन का वृक्ष भी है जो कि जीवन के जल की नदी के किनारे खड़ा है और जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। अगर हम उन फलों के बारे में देखें तो वो फल बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होंगे और अचानक से जब हम उसको खाना चाहेंगे तो स्वर्गदूत उन फलों को टोकरी में लेकर आएँगे और वो हमें देंगे। मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप में से बहुत से लोग वो स्थान पर जाने पाएँ जो कि आनंद और शांति से भरा है। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, जब हम श्वेत महान्याय सिंहासन के बाद अपने प्रतिफलों को प्राप्त करेंगे तो फिर हम अपने अनंत स्वर्गीय घरों में जाएँगे और उसके बाद सबसे पहला भोज पिता परमेश्वर के द्वारा रखा जाएगा। और वो भोज पिता परमेश्वर के सिंहासन के सामने होगा और ये भोज बहुत और ये भोज ही बहुत ज़्यादा बड़ा होगा और जहाँ पर ये भोज होगा और जो वहाँ पर गेट होंगे वो बहुत ज़्यादा सुंदरता के साथ सजे होंगे। और जब हम उस भोज के अंदर जाएँगे तो फिर हमारा हृदय वो बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा उन सभी स्तुतियों को सुनकर जिनकी आवाज़ अंदर से बाहर की ओर आ रही है। और जब हम उन स्तुतियों को सुनेंगे तो वो बहुत ज़्यादा हमारे हृदय को प्रभावित करेगा और हम ऐसा महसूस करेंगे कि इतना ज़्यादा आरामदायक है कि जिस तरीके से कोई बच्चा वो अपनी माँ की गोद में आ गया है। और वो फूल वो बहुत ज़्यादा सुंदरता से चमकेंगे और हर एक कोने में बहुत ज़्यादा बेलना आकार के पिलर्स हैं और वो बहुत से मणि रत्नों के साथ सजे हुए हैं।
और वो पारदर्शी है। हम उसकी सुंदरता को देख सकते हैं कि वो कितनी ज़्यादा सुंदर है और हर एक पिलर में फूल लटके हुए हैं और बहुत से अलग-अलग प्रकार के फूल हैं जो कि बहुत से लोगों के हृदय को प्रभावित करते हैं। और भोज के सामने वहाँ पर एक वेदी है और उस पर सफ़ेद रंग का सिंहासन है जो कि पिता परमेश्वर का सिंहासन है और इसके दोनों ओर प्रभु और पवित्र आत्मा का सिंहासन है और इस सिंहासन में भी बहुत ज़्यादा सुंदर ज्योतियाँ होंगी। जिस तरीके से प्रकाशित वाक्य चार अध्याय उसके तीन पद में कहा गया है, और जो उस पर बैठा है वह यशब और मानिक सा दिखाई पड़ता है और सिंहासन के चारों ओर मरकज सा एक मेघधनुष दिखाई देता है। और नीचे वाली वेदी पर वहाँ पर दूसरे सिंहासन है और जिनका पद ऊँचा है वो वहाँ पर बैठेंगे, जिस तरीके से एलिया, अब्राहम, हनोक, मूसा और जो दूसरे प्राचीन है। और वहाँ पर एक तरफ वहाँ पर ऑर्केस्ट्रा के लिए स्थान है जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर संगीत यंत्रों को बजाएँगे और वो विश्वासी जो वहाँ पर आमंत्रित किए जाएँगे वो अपने स्थानों पर बैठेंगे जहाँ पर स्वर्गदूत उनकी अगुवाई करेंगे। जो नए यरूशलेम में वो सबसे आगे बैठेंगे, फिर तीसरे स्वर के विश्वासी, फिर दूसरे स्वर के विश्वासी, फिर पहले स्वर के विश्वासी और उसके बाद स्वर्गलोक के विश्वासी। केवल वो लोग जो स्वर्गलोक के प्रतिनिधि हैं वो वहाँ पर आएँगे और इसके अलावा यहाँ पर उनको यरूशलेम में आमंत्रित किया गया है, तो ये उनके लिए मुश्किल होगा कि वो दोबारा से इस स्थान पर आए, क्योंकि स्वर्ग के हर एक राज्यों में महिमा और ज्योतियाँ वो बिल्कुल अलग-अलग है। अगर कोई नए यरूशलेम का व्यक्ति है और उसका परिवार स्वर्गलोक में है तो फिर उसके परिवार के सदस्यों के लिए मुश्किल होगा कि वो यरूशलेम में आने पाए। वो वहाँ आने में बहुत ज़्यादा शर्मिंदा महसूस करेंगे और यरूशलेम के लोगों की ज्योतियाँ बहुत ज़्यादा अलग होंगी। लेकिन जब नए यरूशलेम में पिता परमेश्वर भोज रखेंगे तो फिर वहाँ पर दोबारा आना उनके लिए आसान नहीं होगा। वो व्यक्ति जो नए यरूशलेम की निवासी नहीं है और जब वो नए यरूशलेम में आएँगे, जब उनको आमंत्रित किया जाएगा, तो फिर उन्हें वहाँ पर आने के लिए विशेष पोशाकों को पहनना पड़ेगा और उन्हें वहाँ पर अपनी पोशाकों को बदलना पड़ेगा और उन्हें उन दूसरी पोशाकों को पहनने की ज़रूरत है ताकि उनका पता चले कि वो कौन से स्वर्ग के राज्य से आए हैं। और वहाँ पर गेट पर उनको अपने आमंत्रण पत्र को दिखाना होगा, यानी कि इनविटेशन कार्ड को दिखाना होगा। ये बातें मैंने आपको पहले से ही बताई हैं। और इसके साथ ही फिर वो भोज शुरू होगा।
और एक बार दोबारा से उन विश्वासियों को जांचा जाएगा और उसके बाद वो उस भोज में जाएँगे और यहाँ का सीधा प्रसारण वो स्वर्ग के दूसरे राज्यों में भी होगा जो विश्वासी यहाँ पर नहीं आए हैं। और वहाँ पर बहुत बड़ी स्क्रीन होगी जिससे वो ऐसा महसूस करेंगे कि वो व्यक्ति भी वो उसी भोज में शामिल है। मैंने आपको पहले से ही बताया है कि स्वर्ग में स्क्रीन कितनी ज़्यादा बड़ी होगी, ये बहुत ज़्यादा बड़ी होगी। पिता परमेश्वर के पीछे बहुत से स्वर्गदूत खड़े होंगे, बारह दाईं ओर और बारह बाईं ओर। और जो विश्वास के पूर्वज है वो नीचे वाली वेदी पर खड़े होंगे और जब विश्वासी उनको देखेंगे तो उनके अंदर बहुत ज़्यादा इच्छा होगी कि वो पिता परमेश्वर और प्रभु के बिल्कुल नज़दीक जाना चाहते हैं और हर किसी की आँखें केवल उन्हीं पर लगी होंगी। इस क्षण पिता परमेश्वर वो इतने ज़्यादा उज्जवल और महिमा में ज्योति के साथ आएँगे और उनकी दिखावट बहुत ज़्यादा महान और महिमामयी होगी और उसी समय वो बहुत ज़्यादा नम्र और वो बहुत ज़्यादा पवित्र भी होंगे। पिता परमेश्वर के बाल वो सुनहरे रंग के साथ थोड़े से घुंघराले हैं और उनका पूरा शरीर और उनके चेहरे में बहुत ज़्यादा सुंदर चमक है कि यहाँ तक कि कोई सीधे तौर से उनको नहीं देख पाएगा। जब पिता परमेश्वर सिंहासन के सामने आएँगे तो हर कोई पिता परमेश्वर के सामने झुकेगा और वो पिता परमेश्वर की आराधना करेंगे। जब पिता परमेश्वर वो सिंहासन के सामने आएँगे तो हर कोई खड़ा होगा और वो पिता परमेश्वर के सामने झुकेंगे, ना केवल स्वर्गीय सेना और स्वर्गदूत, यहाँ तक कि जो नीचे वाली वेदी पर भविष्यद्वक्ता और विश्वास के पूर्वज हैं वो भी वहाँ पर खड़े होंगे और यहाँ तक कि वो विश्वासी जो दूसरे स्वर्ग के राज्यों में होंगे वो भी ऐसा ही करेंगे। और ये ये बहुत ज़्यादा आदर की बात है कि वो सृष्टिकर्ता पिता परमेश्वर को आमने सामने देखेंगे और ये एक महान आनंद होगा। लेकिन ना केवल सभी विश्वासी वो पिता परमेश्वर को सीधे तौर से देख सकते हैं, जो स्वर्ग लोग पहले स्वर्ग और दूसरे स्वर्ग से हैं, वो वास्तव में अपने सिरों को भी नहीं उठा पाएँगे और वो पिता परमेश्वर को प्रत्यक्ष रूप से नहीं देखने पाएँगे, क्योंकि पिता परमेश्वर की ज्योति वो बहुत ज़्यादा तेज है। तब पिता परमेश्वर अपनी ज्योति को नियंत्रित करेंगे ताकि हर कोई वो पिता परमेश्वर को देख सके जो भी पिता परमेश्वर को देखना चाहते हैं। लेकिन पिता परमेश्वर अपनी उस ज्योति को नियंत्रित करेंगे कि वो पिता परमेश्वर को सीधे तौर से देख सके और वो पिता परमेश्वर को प्रत्यक्ष तौर से नहीं देख सकते। यहाँ तक कि पिता परमेश्वर अपनी ज्योति को कम करें तो भी उनको बहुत ज़्यादा शर्म महसूस होगी।
और वो अपने हृदय में बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे इस बात को देखते हुए कि उन्होंने इस भोज में हिस्सा लिया और पिता परमेश्वर ने उनको आमंत्रित किया और उनके बहुत ज़्यादा आँसू बहेंगे। और जब पिता परमेश्वर अपने सिंहासन पर बैठ जाएँगे, पिता परमेश्वर ने बहुत ज़्यादा सुंदर मुकुट को पहना होगा। जब वो अपने हृदय में बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे केवल इस बात को देखते हुए कि वो इस भोज में हिस्सा ले सकते हैं तो वो आनंद और खुशी के आंसुओं को बहाएँगे। और जब पिता परमेश्वर अपने सिंहासन पर बैठ जाएँगे तो फिर प्रभु वहाँ पर आएँगे और बहुत से प्रधान स्वर्गदूत और बहुत सी स्वर्गीय सेना उनके साथ आएँगी। सबसे पहले प्रभु वो पिता परमेश्वर के सामने अपने सिर को झुकाते हुए अपना आदर प्रकट करेंगे और जब वो सामने देखेंगे तो सभी के सभी विश्वासी खड़े होंगे और वो प्रभु को दंडवत करेंगे। और जब पिता परमेश्वर वो इस दृश्य को देखेंगे तो वो बहुत ज़्यादा खुश होंगे और पिता परमेश्वर भी वो इस दृश्य को देखकर मुस्कुराएँगे। वास्तव में हमारे प्रभु वो एक प्रतिनिधि होंगे और जो प्रतिनिधि की सीट है वो पिता परमेश्वर के सिंहासन के सामने होगी। हमारे प्रभु वो विश्वास के पूर्वजों के बारे में बताएँगे जिन्होंने महानता से पिता परमेश्वर को महिमा दी। इस मनुष्य जाति के जुताई के दौरान प्रेरित पौलुस के मामले में प्रभु उन सभी आत्माओं के बारे में बताएँगे कि प्रेरित पौलुस ने कितनी ज़्यादा आत्माओं की अगुवाई की और कितने ज़्यादा महान कार्यों को दिखाया, तब सभी के सभी विश्वासी आनंदित होंगे। इन सभी बातों को सोचते हुए कुछ विश्वासी आनंदित होंगे, यहाँ तक कि दूसरों से भी बढ़कर। और वो कार्यकर्ता जो प्रेरित पौलुस के साथ थे, यहाँ तक कि सुख और दुख में भी वो प्रेरित पौलुस के साथ रहे, जिस तरीके से तिमोथी, तीतुस और बहुत से कार्यकर्ता और वो बिल्कुल प्रेरित पौलुस के हाथ और पैरों की तरह थे। इस समय वो बहुत ज़्यादा आनंदित होंगे और इसके अलावा जिसने प्रेरित पौलुस के द्वारा सुसमाचार के प्रचार को सुना और उद्धार को प्राप्त किया तो वो अपने हृदय में बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे। और फिर प्रभु उनके बारे में बताएँगे जो आज के समय में पिता परमेश्वर के महान कार्य को पूरा कर रहे हैं। वो अनगिनत उद्धार के फलों को पिता परमेश्वर के महान सामर्थ्य के द्वारा उत्पन्न कर रहे हैं और जो मनुष्य जाति के उद्धार को पूरा करेगा। प्रभु उसके बारे में और उसकी सेवकाई के बारे में गहराई से बताएँगे और वो बताएँगे कि किस तरीके से पिता परमेश्वर ने उनसे महानता से प्रेम किया और किस तरीके से उन लोगों ने विश्वास और आज्ञाकारिता के द्वारा उन सभी बातों को पूरा किया।
और उन्होंने जिसके द्वारा उद्धार पाया है वो भी आनंदित होंगे और वो एक साथ मिलकर धन्यवाद देंगे। तब ऑर्केस्ट्रा वो सुंदर संगीत को गाएँगे और वो सुंदर स्तुतियाँ गाएँगे और तब स्वर्गदूत भी गाएँगे और वो नृत्य भी करेंगे। और जो इस भोज में बुलाए गए हैं, उनके पास बहुत से खाने की चीज़ें भी होंगी। जब वो इन सभी प्रस्तुतियों को देख रहे होंगे तो फिर वो वहाँ पर खा भी सकते हैं और कुछ चीज़ों को पी भी सकते हैं। निश्चित तौर से वहाँ पर अनगिनत स्वर्गदूत होंगे जो पिता परमेश्वर की संतानों की सेवा करेंगे, जिनको वहाँ पर आमंत्रित किया गया है। वो विश्वासी गोल मेज पर बैठेंगे और वो अपने विश्वासी भाइयों के साथ बातचीत कर सकते हैं और इसके अलावा वो उन भविष्यद्वक्ताओं के पास भी जा सकते हैं जिनसे वो मिलना चाहते थे। स्वर्गदूत न केवल एक होगा, बल्कि वहाँ पर बहुत से स्वर्गदूत होंगे, प्रदर्शन करने वाले स्वर्गदूत, और यहाँ तक कि हमारे विश्वास के पूर्वज भी स्तुति करते हुए और नृत्य करते हुए वो भी पिता परमेश्वर को महिमा देंगे। और इस समय पिता परमेश्वर बहुत ज़्यादा आनंदित होंगे, जिनके द्वारा पिता परमेश्वर ने महानता से उन फलों को उत्पन्न किया। पहला थिस्सलुनीकियों दो अध्याय उसके उन्नीस पद में कहा गया है, भला हमारी आशा, आनंद और बड़ाई का मुकुट क्या है? क्या हमारे प्रभु यीशु मसीह के सम्मुख उसके आने के समय तुम ही ना होंगे? निश्चित तौर से वो त्रिएक परमेश्वर के फल है, लेकिन उसी समय वो जो प्रेरित पौलुस के बलिदान के द्वारा बचाए गए, वो प्रेरित पौलुस के भी फल है। जब आप इस संदेश को सुन रहे हैं, क्या आप कुछ महसूस नहीं करते कि ये इस संसार से कितना ज़्यादा अलग होगा? मैं आपको बताता हूँ कि इस संसार में जब किसी देश का राष्ट्रपति वो कहीं पर आता है संदेश को देने के लिए, तो सबसे पहले जो दूसरी पार्टी के लोग होते हैं वो आराम से बैठे रहते हैं, लेकिन जब राष्ट्रपति आता है तो सब के सब खड़े हो जाते हैं। या फिर अगर कंपनी में किसी बॉस के साथ मीटिंग होती है तो सबसे पहले सभी लोग बैठे रहते हैं, लेकिन जब उनका बॉस आता है तो वो सभी के सभी खड़े हो जाते हैं। तो स्वर्ग में ये कितना ज़्यादा अद्भुत होगा और कितने ज़्यादा अपने पूरे हृदय से वो आदर और सम्मान करेंगे। सबसे पहले तो सभी विश्वासी और भविष्यद्वक्ता बैठे होंगे, लेकिन जब पिता परमेश्वर प्रभु और पवित्र आत्मा उनके साथ आएगा तो उसके बाद सभी खड़े होकर उनको दंडवत करेंगे। तो फिर क्या आप नहीं सोचते कि ये कितना ज़्यादा अद्भुत होगा?
पिछली बार जब मैंने स्वर्ग के संदेशों का प्रचार किया था, आपने सुना कि हमारे पिता परमेश्वर की साथ ग्रैंड सेंचुरी में सभा होगी। ये बात ठीक है और ये ग्रैंड सेंचुरी ही है। जब हम स्वर्ग में जाएँगे, सबसे पहले हमारे पिता परमेश्वर के साथ सभा होगी और पिता परमेश्वर वो एक भोज को रखेंगे। और आज मैंने आपको उस भोज के बारे में बताया जो कि पिता परमेश्वर के द्वारा आयोजित पहला भोज होगा। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, आज का बाइबल पद प्रकाशित वाक्य 21 अध्याय उसके तीन और चार पद में बताया गया है। फिर मैंने सिंहासन में से किसी को ऊँचे शब्द से यह कहते हुए सुना कि देख, परमेश्वर का डेरा मनुष्यों के बीच में है, वह उनके साथ डेरा करेगा और वो उसके लोग होंगे और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा और वह उनकी आँखों से सब आँसू पोंछ डालेगा और उसके बाद मृत्यु ना रहेगी, ना शोक, ना विलाप और ना पीड़ा रहेगी। पहली बातें जाती रही। वो अनंत स्वर्गीय जीवन जो इस भोज के साथ शुरू होगा, उसके बाद हमें कोई चिंता, शोक, पीड़ा, हमारे कोई भी आँसू नहीं निकलेंगे। वहाँ पर केवल खुशी, आनंद, प्रेम और केवल और केवल शांति होगी। हम हमेशा के लिए अपने पिता परमेश्वर के साथ रहेंगे और अपने प्रिय भाइयों और बहनों के साथ हम वहाँ पर अनंत काल के लिए रहेंगे। कितने ज़्यादा मैंने इस दिन के लिए लालसा रखी और उस स्थान में जाने के लिए मैं वास्तव में चाहता हूँ कि आप में से सभी वो इस स्वर्ग के राज्य में आने पाएँ और मैं चाहता हूँ कि आप में से सभी वो नए यरूशलेम में प्रवेश करने पाएँ। होने पाए आप अपना अनंत स्वर्ग का जीवन सबसे बेहतर खुशी के साथ सबसे बेहतर स्वर्ग के राज्य में जीने पाए। मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ।